हेलो फ्रेंड्स, Motivational Cooking में आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ फ्रूट कस्टर्ड बनाने की बहुत ही आसान सी रेसिपी। कुछ बातों का ध्यान रखा जाए तो फ्रूट कस्टर्ड बहुत ही जल्दी और बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होता है। तो इसे बनाने के लिए हमने ले लिया है एक लीटर Full Fat Milk और आप चाहें तो आधा लीटर से भी बना सकते हैं और उसी प्रोपोर्शन में चीनी और कस्टर्ड उसमें चला जाएगा। तो दूध लेकर उसे रख दीजिए गैस पर उबलने के लिए। और अब लिया है मैंने वनीला Custard Powder, आप चाहें तो कोई सा भी Custard Powder ले सकते हैं। थोड़े से रूम टेम्परेचर के दूध में हमें दो चम्मच भर के Custard Powder लेना है और यहाँ पर इसका एक स्मूथ बैटर तैयार करना है। कोई लंप यहाँ पर इस समय इस बैटर में नहीं होना चाहिए। एक मिनट में ही आराम से इसमें घुल जाएगा और इसका एक रनी और फ्लोई बैटर तैयार हो जाएगा। देखिए बैटर तैयार हो चुका है, दूध भी उबल चुका है। बस उबलते ही दूध में डाल दीजिए 200 ग्राम चीनी। अब हमें इस चीनी को इसमें घुलने देना है, तो स्पैचुले को चलाकर आप दूध में चीनी घोल लीजिए। जब हमारी दूध में चीनी घुल जाएगी तब हम अपना कस्टर्ड का बैटर इसमें डालेंगे। चीनी भी घुल गई है, बस अब अपना डाल लीजिए एक पतली धार में कस्टर्ड की स्लरी यहाँ पर, और इसे लगातार चलाइए वरना ये बॉटम में लग भी सकता है। कस्टर्ड आसानी से इसमें मिल चुका है और अपना कलर इसमें छोड़ चुका है। इस समय हमें इसे पकाना है केवल पाँच मिनट और उसके बाद धीरे-धीरे ठंडा होते होते ये अपने आप ही गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। पाँच या छः मिनट आप इसे पकाइए और उसके बाद हमें कर देनी है अपनी गैस बंद। गाढ़ा होना ये शुरू हो चुका है। पाँच मिनट बाद मैंने हल्का सा इस पर टेस्ट करके देख लिया था। बस कर दीजिए गैस बंद। अब चूँकि ये गर्म है तो इसे फ्रिज में रखने से पहले हमें रूम टेम्परेचर पर इसे लाना है। इसके लिए आप इसे पानी से भरी परात में या थाली में रख लीजिए। पानी से भरी परात में भी ये गाढ़ा हो चुका है। अब ये रूम टेम्परेचर पर भी आ गया था तीस मिनट बाद। तो इस समय हम डाल देंगे इसमें अपने फ्रूट्स को काट के। तो डाले हैं मैंने इसमें दो केले, एक अनार को छील कर दाने निकाल लिए थे और एक डाला है सेब। जो भी फ्रूट्स डालें वो मीठे होने चाहिए और होने चाहिए फ्रेश। मैंने डाले हैं इसमें थोड़े से dry fruits भी जो इसके टेस्ट को बहुत ही बढ़िया तरीके से एनहेंस करते हैं, पर ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। जो भी फ्रूट्स आपको अवेलेबल हों वो फ्रेश और मीठे आप इसमें डाल सकते हैं और डालेंगे इसी समय, क्योंकि ना केवल कस्टर्ड बल्कि हमें अपने फ्रूट्स भी ठंडे करने हैं फ्रिज में रख के। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है सर्व करने की तो आप आधे घंटे इसे फ्रीज़र में रख सकते हैं, वरना आप ढाई तीन घंटे इसे फ्रिज में रखिए और आपका मीठा बनकर बिल्कुल जल्दी से तैयार हो जाएगा।
हमारा कस्टर्ड ठंडा हो चुका है और अब सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। चार बड़ी सर्विंग हम इससे तैयार कर चुके हैं। तो अगर आपके पास है आधा लीटर दूध या एक लीटर दूध, Custard Powder और फ्रेश फ्रूट्स, तो फ़ौरन से बना लीजिए। बच्चों का फेवरेट और बड़ों का भी फेवरेट ये SummerDessert हमेशा से ट्रेंड में रहा है। कस्टर्ड और फ्रूटकस्टर्ड इन ट्रिक्स और टिप्स के साथ आप बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा। वीडियो मेरी पसंद आती है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ। Thank you.